भाइयों को नमस्कार। मैं सूबे सिंह हरियाणा भिवानी से आपका Apna Organic Bharat में स्वागत है। आज हम एक जो बहुत ही पुराना सिस्टम से या कहिए कि हम पुरानी जब खेती करते थे ऑर्गेनिक, उस समय भी इसका यूज़ करते थे और इसका सबसे पहले फ्रांस देश में प्रयोग किया गया था। तो आज हम Bordeaux mixture बनाना के ऊपर चर्चा करेंगे, कैसे बनाएं इसको, कैसे यूज़ करें और इसको प्रयोग करते समय क्या सावधानी रखनी चाहिए हमें। तो जो बोर्डो मिश्रण है ये बनाने के लिए हमें तीन चीज़ें चाहिए हमें। इसमें एक हमें नीला थोथा या कॉपर सल्फेट चाहिए, एक हमें सफ़ेदी या कली या कैल्शियम चाहिए। तो इसको हम बनाने के लिए क्या करना हमने, जैसे ये नीला थोथा है, ये क्रिस्टल टाइप में ले ऐसे होता है नीला थोथा, और इसको लेकर हम एक किलो नीला थोथा लेंगे और एक किलो चूना कली या कैल्शियम का ये ये लेंगे। इनको दोनों को अलग-अलग प्लास्टिक के बर्तन में डालकर और पाँच-पाँच लीटर पानी में कुछ समय के लिए करीब बारह पंद्रह घंटे के लिए या एक दिन के लिए कम से कम रखें इसे अलग-अलग। ये जो कॉपर सल्फेट है वो अलग बाल्टी में रखना है जैसे रखा हुआ है, और ये चूना है ये अलग रखना है। जब इसको हो जाए करीब बारह से पंद्रह घंटे हो जाए, फिर इनको डंडी से ऐसे लकड़ी की डंडी से आप ऐसे मिक्स करना है, इसको भी मिक्स करना है। जब ये दोनों मिल जाएंगे फिर आपने ये करीब सौ लीटर पानी में डाल देना है। तो सौ लीटर में पानी में डालने से इसकी जो मात्रा है वो हो जाएगी एक प्रतिशत। जो एक प्रतिशत का हम मिश्रण बनाते हैं वो हम रूट के लिए बनाते हैं, जड़ों के लिए बनाते हैं, जो ज़मीन में फंगस होता ही है, क्योंकि सबसे बड़ा आज समस्या सब्जियों के लिए या फल फ्रूट के प्लांट के लिए रूट में जो लगने वाली बीमारियां हैं, जड़ सल जड़ जिससे गल जाती है, उसकी समस्या सबसे बड़ी है। और ये फंगस को रोकता है। और अगर इसका हम लगातार तीन से चार पाँच बार प्रयोग करते हैं बीस बीस पच्चीस पच्चीस दिन पर, तो फंगस इससे पूर्ण रूप से ख़त्म हो जाती है। दूसरा, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये जो बोर्डो मिश्रण है ये एक किस्म से ऑर्गेनिक है, सस्ता है, सबसे अच्छा है और सब जगह ये सामान आपको मिल जाता है। और इसका जो प्रयोग करते समय हमें थोड़ी सी सावधानी रखनी है कि इसको हमें अलग-अलग बनाना है। इसके बाद फिर इसमें हमने पानी में डालना है, सौ लीटर पानी में। पानी में डालने के बाद इसको फिर हमने इसको मिक्स करना है, सफ़ेदी को भी इसको भी।
और जब ये हम ऐसे डाल देंगे पानी में और फिर इसको हमने इसको इससे फिर दोबारा करीब पाँच मिनट के लिए इसको चलाना है और इसका ऐसा मिश्रण बन जाएगा जब, तो इसको हमने क्या करना है, इसको ज़्यादा समय के लिए हमने नहीं रखना, इसको हमें दो ढाई ज़्यादा ज़्यादा तीन घंटे तक यूज़ कर लेना है, क्योंकि ज़्यादा हम इसको रख लेते हैं फिर इसके अंदर जो ताकत होती है, जो एक क्रिया होती है, वो पूर्ण हो जाती है, फिर इतनी इसका ज़्यादा असर नहीं हो पाता। तो इसलिए इसमें ये सावधानी है, इसको अलग अलग बनाएं और फिर इसको एक जगह मिलाएं, मिलाने के बाद इसको फिर आपने इसमें यूज़ करना है। अगर इस पर हम सब्ज़ी पर या फल फ्रूट के पत्तों पर इसका स्प्रे करते हैं तो आधा परसेंट होना चाहिए। आधा परसेंट के लिए क्या करना है, इसमें सौ लीटर पानी और मिलाना है। सौ लीटर पानी मिलाने के बाद ये आधा परसेंट हो जाएगा, पॉइंट फाइव प्रतिशत हो जाएगा। फिर हम इसको किसी भी नुकसान रहित होते हुए सब्ज़ी की जो भी हमारी फसल है या फल फ्रूट की पत्ते हैं या जो भी हमारे जितने प्लांट है उस पर हम छिड़काव कर सकते हैं। तो ये फंगस को रोकेगा। दूसरी भी जो बहुत सी बीमारियाँ आती है बेल वाली सब्जियों पर, उनको भी रोकता है। तो ऐसे हम जो Bordeaux mixture है इसका प्रयोग कर सकते हैं, बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। बस यही हमने सावधानी रखनी है कि एक प्रतिशत का जो घोल है ये हम रूट में प्रयोग करेंगे और पॉइंट फाइव प्रतिशत का जो घोल है वो हम स्प्रे के लिए यूज़ करेंगे। अगर आपने एक प्रतिशत का घोल इस पर सब करते हैं हम यूज़ पत्तों पर, तो इससे पत्ते झुलस जाते हैं, छोटी टहनी है वो भी जड़ जाती है और वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। तो ऐसा न करें, इसको अपने सिस्टम से जैसे बताया गया है ऐसे यूज़ करें। और आप इससे करने से ये सस्ता है, अच्छा, सबसे अच्छा साधन है fungicide रोकने का, तो इसका प्रयोग करें और फंगस को रोकें। तो सभी किसानों को भाइयों को नमस्कार।